नमस्कार दोस्तों, मेरे YouTube channel के आज के कार्यक्रम में आपका बहुत बहुत स्वागत है और मैं हूं आपके साथ Rati Agnihotri. आज के प्रोग्राम में मैं एक स्वरचित कविता का पाठ करने जा रही हूं और स्वरचित कविता का अर्थ है कि मैंने कविता खुद लिखी है और दरअसल मैंने ज़्यादातर कविताएं जो भी अब तक लिखी हैं सब छंदमुक्त कविताएं लिखी हैं जिन्हें फ्री वर्स poetry कहते हैं, लेकिन पहली बार मैंने छंदबद्ध कविता लिखने की कोशिश की है और दोस्तों आशा करती हूँ कि आपको ये कोशिश मेरी पसंद आएगी, अच्छी लगेगी और हौसला अफजाई के लिए चैनल को subscribe ज़रूर करें दोस्तों और वीडियो को लाइक भी करें और अपने दोस्तों के साथ खूब शेयर करें। तो अब शुरुआत करते हैं कविता की। वसंत ऋतु पर मैंने ये कविता लिखी है और हालांकि अब गर्मियों का मौसम चल रहा है लेकिन फिर भी वसंत तो हमारे मन में रहता है, तो कभी भी ये कविता पढ़ी जा सकती है। तो शुरुआत करती हूँ कविता से। इसका शीर्षक है फिर फिर आया वसंत। कलियों से महकते आंगन बोले, कलियों से महकते आंगन बोले, रंगों की छटा से चितवन डोले, तबले की खनक पर देखे हमने सब गीत गजल के यूं नए नवेले ढंग, कि फिर आया वसंत, फिर फिर आया वसंत। धरती मुस्काई परियों सी, यूं चमक उठी वो मणियों सी, धरती मुस्काई परियों सी, यूं चमक उठी वो मणियों सी, हर एक आंख बन गई आईना, जगमग सपनों की दोपहरी सी। फिर गूंज उठा वही राग हृदय में, फिर गूंज उठा वही राग हृदय में, सब बोल उठे कि फिर आया वसंत, फिर फिर आया वसंत। वही विरह मिलन के बिंब पुराने, वही विरह मिलन के बिंब पुराने, प्रेम गीत के ताने बाने, कुछ भेद हृदय के छुपे छुपे से, कुछ भेद हृदय के छुपे छुपे से, कुछ राज हमारे तुमने जाने। फिर रात जगा एक तारा बोला, यूं आशा का जुगनू किसने छोड़ा। फिर रात जगा एक तारा बोला, यूं आशा का जुगनू किसने छोड़ा। फिर गीत वही सब नए पुराने, सब बोल उठे कि फिर आया वसंत, फिर फिर आया वसंत। अंतर मन की परतें खोलो, सब बैर द्वेष के आडंबर छोड़ो। अंतर मन की परतें खोलो, सब बैर द्वेष के आडंबर छोड़ो। श्याम रूप की छवि सहेजे, मन की होली खूब है खेलो। जाग उठी सपनों के शहर में, जाग उठी सपनों के शहर में एक नई नवेली तरंग, कि फिर आया वसंत, फिर फिर आया वसंत।